दोस्तो जैसा कि आप लोगों को पताई होगा भी हाली में 11 गस्त को सिनमा गरों में रिलीज हुई है बोलेवड के पाजी सन्नी दबल की फिल्म गदर टू फिल्म को आज सिनमा गरों में रिलीज हुए 16 दिन चल रहा है और दोस्तो गदर टू फिल्म की कमाई रुकने का नाम नहीं ले रही है जी यहां दोस्तों फिल्म को आज सिनमा गरों में रिलीज हुए 16 दिन चल रहा और अभी भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपनी मजबूत पकड़ बना करता पर तोड़ कमाई करने में लगी हुई है ना जाने कब जाकर यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रुखे तोऑई आज यहीं फिल्म आनि है अपने रिलीज के 16 दिन इंडिया सोर पॉर वर्ल से कितने क्रोड़ रूर रुपए की कमाई करने वाली है तोऑई दोस्तों जब पठान फिल्म सिनमा गरों में रिलीज हुई थी तो दोस्तो बस आप लोंग मेरे इस बड़ों के साथ आखरी तक बने रहिएगा दोस्तो अगर यहाँ पर सबसे पहले बात करें फिल्म अगदर टूगी तो दोस्तो फिलहाल सिनमा गौर्ण में बॉलिवड की कई बड़ी फिल्में चल रही है जिसमें अनन्या पांडे और परेसरावल की ड्रीम गर्ल टू तो हैं दूसरी तरफ अक्षे कुमार की ओम जी टूफिल्में भी सामिल है लेकिन दोस्तो इन दोनों फिल्मों से गदर टूफिल्मों को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है जी यहां दोस्तो गदर टूफिल्म का कमाई देख सनी दवसन ने यह भी कह दिया कि आप लोगों ने मेरे दिल में पूरी तरह से गदर मचा दिया यकिन नहीं मानेंगे कि दोस्तो फिल्म को आज सिनमा गरों में रिलीज हुए 16 दिन चल रहा है और दोस्तो फिल्म के अभी भी सारे सोज हाउस पूरोत हुए नजरा रहा है लाखो ओडियंस सिनमा गरों के बार लाइन लगा के खड़े हुए है उनमें से तो दोस्तो कई हजार ओडियंस ऐसे हैं कि टिकर्स ना मिलने पर अपनी घर की तरफ चले जा रहा है और ओडियंस का फिर भी यही कहना है कि दोस्तो आज नहीं तो कल गदर टू फिल्म को हम देख करी रहेंगे अब दोस्तो आप लोग अंदा जलकाई सकते हैं कि गदर टू फिल्म को लेकर ओडियंस किस कदर एकसाइटेड है फिलमों को लेकर आउडियंस के बीच की इस तरह बर्ज बना हुगा है वैसे दोस्तों अगर आप बात करें फिलमा गदर टू के 16 दिन के कलेक्शन को लेकर दोस्तों मैं आप लोगों की जानकारी के लिए मैं आप लोगों को बताता चलू कि अनिल सरमा के डिरेक्शन में फिलमा बनी है जिसका बजट लवक सोकुरोड रुपए करीब था तो हैं जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा फिलमा चार दिन पहले ही अल्टाइम ब्लोगवेस्टर हो चुगी थी तो हैं दोस्तो बता दिकी फिलम में हमें सनी देवल सर के साथ साथ है हम इसा पठेल सीमरत को और अरुटकर सरमा लीड रूल में देखने को मिले हैं वाकाई में इन सभी की अक्टिंग और परफॉरमस को ओडियंस खुल के तारिफ कर रहा है और यही वज़ा कि दोस्तो गदर्टू फिलम की चर्चा है हमें हर जगहें देखने को मिल रही है जहां देखो वहां गदर्टू इंडिया में तो फिलम की चर्चा चली रही है और साथ ही साथ पूरी दुनिया में हमें फिलम की चर्चा देखने को मिल रही है पूरी दुनिया के कोने कोने में गदर टू फिलम पूरी तरह से गदर मचा रही है वैसे दोस्तो बता देखी फिलम का में जो फर्स्ट डे कलेक्शन देगने को मिलाता हो था इंडिया वनेट से 42 करोड 10 लाक रुपए करी तुहाई फिलम का वर्ल्ड वाइट कलेक्शन हो कोड़ कमाई की हमें विल्कुल भी उम्मीद नहीं था कि दोस्तों गदर टू फिलम का कलेक्शन इतना जबर्दस्त देखने को मिलने वाला है लेकिन यहां पर तो दोस्तों गदर टू फिलम ने पूरी तरह से गदर मचा दिया वैसे दोस्तों बता देखी तेरे दिनों का क पूरी तरह से लाती हुए दिख रही है दोस्तों पूरी तरह से मचबूर हो चुका हो कि गदर टू फिलम की तारीफ ना करूए दोस्तों बता दिकि आज फिलम इंडिया विनेट से 12 करोड रुपे करीब कमाई करने वाली है तो यह फिलम का अपने पूरे 16 दिनों का टोटल बॉक्स अबिस कलेक्सन हो रहा है इंडिया विनेट से 435 करोड 20 लाख रुपे करीब तो यह फिलम पूरे दुनिया बर से भलोग देखी सकते हैं कि आहिंट तरफ किया खोर नहीं किया जाया तो और क्या किया जा जैसी फिलम की रिलीजजेट पास आती रही फिलम की टीजर फिल्म के ट्रेलर को रिलीज किया गया और आप लोगे अच्छी तरह से जानते होंगे कि आडियंस के तरफ से फिल्म के गाने फिल्म के ट्रेलर फिल्म के टीजर को किस तरह रिस्पॉंस देखने को मिला फिल्म के गाने फिल्म की टीजर फिल्म के ट्रेलर सारे के सारे हीट रहे जिया दोस्तो पठान फिल्म का साल 2023 में इस लेवल का बर्ज बना हुआ था कि दोस्तो आउडियंस इस फिल्म को लेकर पूरी तरह से क्रेजी बन चुके थे यहां तक कि दूस्तो आओ!ंस इस फिल्म को लेकर इसकार 270 थे की दोस्तो जैसी ही आओडियम्ज को पता चला कि सेरुख Χान की फिल्म। next पतान आने वाली एक तयसी आई आओडियम्ज इस फिल्म के पोच्टर को निकलवाकर पूरे बारत के कोने कोने में लगाना शुरू कर दी है और तो और दोस्तो पूरे दुनिया के आडियंस पठान फिल्म को लेकर एक्साइटेड थे जी यहां दोस्तो यहां तक की दोस्तो बुर्ज खलीफा पर भी फिल्म के ट्रेयर को चला गिया था अब दोस्तो आप लोग अंदाजा लगाई सकते हैं कि पठान फिल्म का किस लेवल का बर्ज बना हुआ था यहां पे आप लोग देखी सकते हैं कि दोस्तो गदर टू फिल्म का किस लेवल का बर्ज बना हुआ लेकिन फिर भी पठान फिल्म का गदर टू फिल्म रिकॉर्ड साही नहीं कर पाई याभी तक जो की गदर टू फिल्म है इस कदर कमाई कर रही है वैसे दोस्तों अगर नहीं यहां पर बात करें फिल्म के 16 इनके कलेक्शन को लेकर तो बता दे कि सिदार तानंद के डिरेक्शन में फिलो बनी थी जिसका वज़ाद लावक 500 कौरोड रुपह यह करीब था फिलो में हमें सहरु खान के साथ जौन इवराहिम और दीपीका पात्कों लीड रूल में देखने को मिली थी अगर दोस्तों आप लोग पठान फिल्म को देखे होंगे तो आप लोगों को यह पता ही होगा कि इन सभी की आक्टिंग और परफॉर्मेंस हमें सि किनमा गरों में चली उतने दिनों तक पठान फिल्म ने ताबर तोड़ कमाई की दिन पर दिन एक से बढ़के एक बड़े रिकॉर्ड बना रहे थे पठान फिल्म ने यहां तक कि दोस्तों पठान फिल्म ने अपने रिलीज के पच्पनवे दिन याद रहे कि दोस्तों क्लेक्षन देखेने को मिला था साथ करोड़ पचाता लाक रुपए इंडिया में एट से तो यहीं फिल्म का अपने पुरे चौदर दिनों का टूटल बॉक्स अब इस कलेक्षन हो चुगा था तो यहीं फिल्म का पुरे दिनों का टूटल कलेक्षन देखेना को मिला था इंडिया में एट से 459 करोड 90 लाक रुपए तो यहीं फिल्म का पुरे दुनिया वर्से कलेक्षन हो चुका था अपने पूरे 16 दिनों का 888 करोड 60 लाक रुपए के करीब दोस्तों यहां पे आप और पठान फिल्म को देख चुके हो आप लोगों को इन दोनों फिल्म में से कौन से फिल्म ज्यादा बेस्ट लगी हमें कमेंट में अपनी राय ज़रू से बताईएगा दोस्तों आज की सोड़े वसीतना है मिलते की से कावर वीडियो के साथ अब तक लिए गुड़ बाए झाले वसीतना है